हेलो ऑल, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की रीडिंग करने वाले हैं हम कि आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं, ठीक है, आपके लिए। तो इस टॉपिक पे हम लोग आज की रीडिंग करने वाले हैं। सो, मुझे लगता है कि ये रीडिंग मैंने पहले भी की है, आ, लगता क्या है मैंने बहुत रीडिंग की है इस टॉपिक पे, लेकिन अगेन आप लोगों की रिक्वेस्ट थी तो चलो रीडिंग स्टार्ट करते हैं आज की भी, ठीक है। तो हमेशा की तरह ये एक जनरल रीडिंग है और जिनके साथ भी रेजोनेट करती है प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो गाइज़, एक बात और मैं कहना चाहूँगी, एड्स को लेकर के आ, किसी ने कमेंट किया था, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहती। तो एड्स देखिए हमारे हाथ में नहीं होते हैं कि आ, कब यूट्यूब पे एड्स आ जाए हमारे वीडियो पे, ठीक है। और इस इस मामले में मैं कुछ नहीं बोल सकती क्योंकि एड्स तो हमारा कंट्रोल नहीं है उस पर, ठीक है। तो यूट्यूब ही लगाता है। तो जिनको भी शिकायत है एड्स से, आप लोग थोड़ा बहुत मैनेज नहीं कर सकते हैं। अगर आ, मतलब कि आपको रीडिंग देखनी है, आपको अपने पर्सन के बारे में जानना है, तो पाँच सेकेंड का मेरे ख्याल से ऐड आता है, है ना, जो स्किप करने वाला ऐड होता है। और मैं भी वीडियो देखती हूँ यूट्यूब पे, तो अधिकतर स्किप करने वाले ही एड्स आते हैं। तो आप लोग थोड़ा मैनेज कर लो, क्योंकि इतनी छोटी-छोटी बात पे आप लोग ऐसे दिखाते हो जैसे कि <laughs> वीडियो देख करके आपका भला नहीं मेरा भला हो रहा है। <laughs> ठीक है, तो हम दोनों के एक दूसरे के साथ मैनेज करके चलना पड़ेगा। ऐड आती है, थोड़ा बहुत देख लो, है ना, पाँच सेकेंड, पाँच सेकेंड कौन सा ज़्यादा है, है ना। तो आ, मैं यही कहना चाहूँगी कि एड्स को लेकर के शिकायत है तो ये शिकायत आप अपनी दूर कर लीजिए, क्योंकि देखो गाइज़ मैं भी कुछ नहीं कर सकती, है ना, यूट्यूब तो मेरे हाथ में है नहीं। सो, कितने एड्स दिखाने हैं, कब दिखाने हैं, सब उनको ही मैनेज करना होता है, है ना। तो चलो रीडिंग स्टार्ट करते हैं। Please universe please guide me, please universe please guide me. चलो जिनको एड्स देखने हैं नहीं देखने हैं, उन्होंने कहा था कि मैं आपका चैनल अनसब्सक्राइब कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा एड्स आते हैं, तो भाई मेरे कर दो, लेकिन मैं क्या कर सकती हूँ। अगर आप हमारी फैमिली का हिस्सा नहीं रहना चाहते तो मत रहो। मैं आपको जा रहे हो तो जो जा रहा है उसको मैं रोक नहीं सकती, है ना। तो आपकी मर्ज़ी है, आप अनसब्सक्राइब करो या फिर सब्सक्राइब करो, ये आपकी इच्छा है। मैं ये <laughs> ये मत सोचना कि मैं ईगो में बोल रही हूँ, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मैं बस जो जेन्युइन बात है वही बता रही हूँ आपको। चलो please universe guide me, please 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 guide me, please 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 guide me, please guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं उनके पार्टनर क्या सोच रहे हैं अभी इस वक्त, please guide me, please please guide me, please guide me, please please guide me.
Okay, five of pentacles. Okay, please guide me, please please guide me, please guide me, please guide me. Wheel of fortune, wow. <laughs> और देखते हैं card, please guide me, please. Okay, the chariot. Hmm, please guide me, please guide me, please please. Okay, nine of swords. Okay, please guide me, please guide me, please guide me. Six of cups का कार्ड है मेरे पास, ठीक है। यहाँ पे चलो और देखते हैं bottom of the deck. Eight of swords का कार्ड है bottom of the deck. So guys, ये क्या सोच रहे हैं? Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn, wheel का कार्ड है, यानी कि सब है, है ना। एरीज, लियो, सैज और कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, ठीक है। तो सारे ही एलिमेंट्स हैं, सारे ही साइन अवेलेबल हैं हमारे पास, ठीक। तो चलो फिर रीडिंग स्टार्ट करते हैं गाइज। यहाँ पे जो कार्ड्स हैं मेरे पास, ठीक है, जो कार्ड्स हैं उसके अनुसार से बॉटम ऑफ द डेक मुझे यही बता रहा है कि आपके पर्सन अभी अपने आप को बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे आ, ये बहुत ज़्यादा परेशान है, ठीक है। एट ऑफ सॉर्ट्स की एनर्जी है, आपके पर्सन देख रहे हो इनके हाथ बंधे हुए हैं, यानी कि ये सोच तो रहे हैं कुछ करने का, यानी कि कहें ना तो ये अपनी सिचुएशन में इस कदर घिर गए हैं कि इनको रास्ता नहीं मिल रहा है कि इधर से बाहर कैसे निकला जाए, है ना। इनके चारों तरफ तो रास्ते बंद हैं, इनके बंद कर दिए गए हैं, तो इनको किस तरफ से बाहर निकलना है इनको बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है, इनको पता ही नहीं चल रहा है। एक तो इनकी आंखें बंद है, हाथ भी बंद है, है ना। तो आपके पर्सन को ऐसा फील हो रहा है कि मैं क्या करूँ, ये इनको मजबूरी लग रही है, यानी कि यहाँ पे कहें तो ये मजबूर है पर्सन। मुझे जहाँ तक कार्ड्स के एनर्जी के अनुसार पता चल रहा है कि ये मजबूर है, ये चाह के भी इस रिलेशनशिप में कुछ नहीं कर पा रहे हैं। कहें तो एक्शन लेना या कहें तो ये पर्सन कोई डिसीज़न लेना, है ना, इस पर्सन के हाथ में है, लेकिन ये पर्सन ले नहीं पा रहे हैं क्योंकि ये पर्सन बंधे हुए हैं। ये पर्सन जो है ना यहाँ पे बहुत ज़्यादा परेशान है, ठीक है। तो परेशान स्थिति में है ये पर्सन, मुझे जहाँ तक कार्ड्स दिख रहे हैं। यहाँ पे देखो बॉटम ऑफ द डेक के बाद जो मैंने कार्ड्स निकाला है, यहाँ पे देख रहे हो एट ऑफ कप्स का भी कार्ड है, यानी कि ये पर्सन परेशान होकर के इनको ऐसा फील हो रहा है आपके लिए कि इस रिलेशनशिप को अभी जो है ना यहीं पे रोकना होगा कुछ टाइम के लिए, ठीक है। और अभी जो है अपने आप पे फोकस करना होगा, अभी अपने फ्यूचर पे, अपने प्रेजेंट पे फोकस करना होगा, क्योंकि इस तरह इस एनर्जी में रहने से, देखो यहाँ पे नाइन ऑफ सॉर्ड्स की भी एनर्जी है, ठीक है। इस सैड वाली एनर्जी में रहने से कुछ मिलने वाला है नहीं, कुछ हासिल नहीं होगा। यानी कि आपके पर्सन जो है अभी अपने फोक अपना चाहते हैं कि थोड़ा सा जो ध्यान ना अपने करियर पे, अपने वर्क पे ये लगाए, अपने फ्यूचर के बारे में सोच करके ये लगाए, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पर्सन की थिंकिंग कुछ ऐसी हो रही है, ओके। सो यहाँ पे देख रहे हैं फाइव ऑफ पेंटिकल्स का भी कार्ड है मेरे पास, फाइव ऑफ पेंटिकल्स आपके पर्सन, ठीक है, आपके पर्सन यहाँ पे आ, देखो है तो बहुत ज़्यादा परेशान है ना, ये बहुत ज़्यादा परेशान है। और इस रिलेशनशिप के बारे में ये कहें तो ये आपके बारे में ये सोच रहे हैं कि आ, वो भी परेशान है, जैसे कि मैं परेशान हूँ वो भी परेशान है। ये एनर्जी आपकी भी हो सकती है, यानी कि मैं कहूँ तो आपके पर्सन ये भी सोच रहे हैं कि शायद वो आ, भी इतनी ही उदास है जितना कि मैं उदास हूँ, और वो भी इस रिलेशनशिप से आगे निकलने की कोशिश कर रही है, क्योंकि दर्द है, तकलीफ़ है, लेकिन यहाँ पे क्या है, दोनों को दर्द झेलना पड़ रहा है, दोनों को तकलीफ़ झेलनी पड़ रही है, लेकिन क्या है यहाँ पे सोल्यूशन कुछ नहीं निकल रहा है। यहाँ पे जो सिचुएशन है ना, यहाँ पे तो हम दोनों ही स्टक हैं। तो यहाँ पे आपके पर्सन यही सोच रहे हैं कि वो भी अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने की कोशिश कर रही है या कर रहा है, और उस दुख से, इस तकलीफ़ से बाहर निकलने की कोशिश लगातार जारी है, है ना। तो यहाँ पे ये है व्हील ऑफ फॉर्चून। यहाँ पे आपके पर्सन ये भी सोच रहे हैं कि कहीं हम दोनों का ये कर्मा तो नहीं है, कहीं हम दोनों का ये जो रिलेशन था या है ये कार्मिक रिलेशन तो नहीं है ना। तो क्योंकि आपके पर्सन को ऐसा भी फील हो रहा है कि ये कार्मिक है तभी जो है ना हम दोनों इतने दर्द से गुजर रहे हैं, है ना। तो यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पर्सन यही सोच रहे हैं कार्मिक रिलेशन। हाँ, यहाँ पे ये भी पर्सन सोच रहे हैं कि आप जो है यहाँ पे इनके साथ न्यू बिगनिंग चाहते हो, इनको अपनी लाइफ में फिर से वापस चाहते हो, आप इंतज़ार कर रहे हो। आपके पर्सन ये भी सोच रहे हैं कि ये जो समय का पहिया है ना, ये जो साइकिल है, ये जो है ना अब कंप्लीट होने वाला है, क्योंकि इनको फीलिंग आ रही है, इनको लग रहा है कि हाँ ये जो साइकिल है अब ये कंप्लीट होने वाला है, हम दोनों के बीच का जो साइकिल है, ठीक है, ये कंप्लीट होगा और हम दोनों फिर से मिलने वाले हैं, ठीक है। तो आप इंतज़ार कर रहे हो अपने पर्सन का, यहाँ पे आपके पर्सन ये सोच रहे हैं आपके बारे में। और सोच करके ये पर्सन ये भी सोच रहे हैं कि वो मेरा बहुत टाइम से वेट कर रही है, बहुत ही टाइम से, लंबे टाइम से आप वेट कर रहे हो और मैं जो हूँ यहाँ पे एक्शन नहीं ले रहा हूँ, मैं जो हूँ यहाँ पे, मुझे लगता है कुछ लोग यहाँ पे ट्विन फ्लेम जर्नी को फेस कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये भी है और the chariot का कार्ड तो क्लियर मुझे बता रहा है कि आपके जो पर्सन है ना, आपके जो पर्सन है यहाँ पे ये यही सोच रहे हैं कि हाँ मुझे एक्शन लेना चाहिए, मेरा पर्सन भी मेरा वेट कर रहा है, वो भी चाहता है कि मैं उसकी लाइफ में आऊँ और मैं भी चाहता हूँ कि मैं उसकी लाइफ में जाऊँ, ठीक है। तो यहाँ पे एक्शन लेने के बारे में थिंकिंग चल रही है आपके पर्सन की भी, ठीक है। यहाँ पे क्योंकि आपके पर्सन ये भी सोच रहे हैं कि मेरे बिना वो जो है ना उसकी स्थिति जो है ना बहुत ज़्यादा परेशान है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा पेनफुल सिचुएशन है, बहुत ही परेशान। कहते हैं ना कि रातों की नींद उड़ जाना, दिन का चैन खो जाना, है ना, तो वही वाली स्थिति है आपकी। रात में उठते हो, बैठते हो, रोते हो, बेचैन होते हो, है ना। तो यहाँ पे आपके पर्सन यही सोच रहे हैं आपके लिए कि मेरा पर्सन बहुत ज़्यादा परेशान है और बहुत नेगेटिव थॉट्स भी आ रहे हैं इसको, है ना। तो आपके पर्सन देखा जाए तो परेशानी तो इनके लिए है, इनके ऊपर गुजर रही है परेशानी, है ना। तो यहाँ ये है। और यहाँ पे आपके पर्सन ये भी सोच रहे हैं आपको प्रपोज़ल देने का, ठीक है, अपनी गलती की माफ़ी मांगना और आपके सामने प्रपोज़ल रखना, आपने गलतियों के लिए जो है ना यहाँ पे इनको बहुत खेद है, यानी कि इनको बहुत तकलीफ़ है कि इन्होंने आपके साथ जो भी किया गलत किया, आपको उस वक्त नहीं समझा, है ना। तो ये पर्सन जो है ना अब आपकी लाइफ में रीयूनियन चाहते हैं, यानी कि ये रिटर्न आने की कोशिश कर रहे हैं आपकी लाइफ में दोबारा से, ठीक है। अब आपका है, आपका आ, मुझे लगता है कि आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उनको चांस दोगे कि नहीं दोगे, ठीक है। सो, चलो please universe guide me, please guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं उनके पार्टनर क्या सोच रहे हैं इनके लिए, please guide me, please guide me, please guide me, please guide me, please please guide me, please guide me. Two of pentacles. हम्म तो चलो मैं बताती हूँ बाद में। <laughs> साइन तो मैंने बता दिया है आपको, फाइव ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है यहाँ पे। Okay, please guide me, please guide me, Please guide me. Channel हो रहा है एक सॉन्ग मुझे, एक ऐसा लड़का था जिससे मैं प्यार करता था या करती थी। <laughs> Six of pentacles, okay. So किसी ने कमेंट में लिखा था कि मैम आपको एक ही सॉन्ग बार बार चैनल क्यों होता है, तो एक बात बताओ, जो हम सॉन्ग सुने रहेंगे वही सॉन्ग चैनल होगा ना हमें। हम्म, जो सॉन्ग आप नहीं सुने रहोगे कैसे चैनल होगा, आप ही बताओ, आप तो राइटर हो नहीं। <laughs> अपने कॉमन सेंस की बात है, है ना। Please guide me. Four of cups, okay, क्या सोच रहे हैं वो अभी इस वक्त? Please guide me, please please guide me. Ten of wands, okay. Bottom of the deck देख लेते हैं। क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है, bottom of the deck, okay. So guys यहाँ पे जो कार्ड्स हैं मेरे पास वो बता रहे हैं टू ऑफ पेंटिकल्स, जो कि बता रहे हैं कि आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं, इनकी लाइफ में बहुत परेशानी चल रही है, ठीक है। जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि आपके पर्सन की लाइफ में बहुत ज़्यादा परेशानी चल रही है और ये उसको हील भी करना चाहते हैं लेकिन कर नहीं पा रहे, बैलेंस करना चाहते हैं लेकिन नहीं हो पा रहा है, काफ़ी जगलिंग कर रहे हैं, नहीं हो पा रहा है, कुछ भी नहीं हो पा रहा है इनसे। क्यों? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब है। देख रहे हैं फाइव ऑफ सॉर्ड्स, बहुत ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब है। फाइनेंस, करियर, कहीं भी इनका मन ही नहीं लग रहा है, मन तो इनका कहीं और लगा हुआ है, यानी कि आपके यहाँ पे मन है, आपके बारे में सोचने पे आ, सोचने <laughs> सोचते वक्त ये पर्सन बिजी रहते हैं, तो इनका मन कहाँ से लगेगा कहीं, है ना। यानी कि यहाँ पे बैलेंस ये नहीं कर पा रहे हैं, अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस, अपनी सिचुएशन, कुछ भी बैलेंस नहीं हो पा रहा है इनसे, ठीक है। तो ये पर्सन यही सोच रहे हैं कि मैं बैलेंस क्यों नहीं बना पा रहा हूँ, बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, फिर भी मेरे सामने प्रॉब्लम्स क्यों आ रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये है। और फाइव ऑफ सॉर्ड्स, आपके पर्सन ये सोच सोच के परेशान हो रहे हैं, देख रहे हो ये किस कदर परेशान है, है ना। तो परेशान है ये पर्सन। और यहाँ पे कार्ड्स ये बता रहे हैं मुझे कि फाइव ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी, यानी कि आपके पर्सन यहाँ पे इतने ज़्यादा परेशान, सर में दर्द, देखो यहाँ टेंशन कोई फ्रस्ट्रेशन लेगा तो उसको दर्द होना ही है, है ना। तो यहाँ पे वही है, आपके पर्सन को दर्द तकलीफ झेल रहे हैं ये पर्सन। ये पर्सन यही सोच रहे हैं कि आ, किसी टाइम उसको इतना फ्रस्ट्रेशन हुआ होगा, किस टाइम इतना दर्द, इतनी तकलीफ़ उसने झेली होगी, लेकिन अब ये दर्द, अब ये तकलीफ़ मैं झेल रहा हूँ, झेल रही हूँ, है ना। तो यहाँ पे आपके पर्सन को ये फीलिंग आ रही है। और यहाँ पे मुझे ये भी दिख रहा है ना कि सिक्स ऑफ पेंटिकल्स हैं, ये जो है आपके बारे में सोच रहे हैं क्या रियूनियन करने के बारे में। यहाँ पे इनको ऐसा फील हो रहा है कि इन्होंने जो किया है गलत किया है और आपको जस्टिस देना होगा। तो ये इक्वल गिव एंड टेक करने के बारे में भी सोच रहे हैं और आपको जस्टिस देने के बारे में भी सोच रहे हैं। देखो पीछे जो हुआ है, ठीक है, जो भी हुआ है आप दोनों के दरमियान, इस पर्सन को एहसास तो है ना कि इस पर्सन ने गलती की है, है ना। यही सबसे बड़ी बात है कि जिसने गलती की है उसको एहसास तो हो रहा है ना कि हाँ मैंने गलती की है। तो यहाँ पे आपके पर्सन को एहसास हो रहा है और ये पर्सन, जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन आपके साथ फिर से बैलेंस बनाना चाहते हैं, फिर से रियूनियन चाहते हैं, इस रिलेशनशिप को फिर से एक नया रूप देना चाहते हैं, नया नाम देना चाहते हैं, ठीक है। यानी कि ये रिलेशन जो है ना अब ये पर्सन एक्सेप्ट करने को तैयार हैं, ठीक। और यहाँ पे आ, मुझे ये भी दिख रहा है कि इनको आ, ये दिख रहा है ना कि इनको ये लग रहा है कि आ, बैलेंस नहीं हो रहा है, बैलेंस नहीं हो रहा है, कुछ चीज़ें बैलेंस नहीं हो रही हैं, कुछ चीज़ें बैलेंस नहीं हो रही हैं, है ना। तो यहाँ पे ये है, ठीक। फोर ऑफ कप्स का भी कार्ड है मेरे पास। फोर ऑफ कप्स का कार्ड मुझे ये बता रहा है कि four of cups, okay, four of cups का कार्ड मुझे बता रहा है कि आपके जो पर्सन है, ठीक है, बहुत ज़्यादा सोचते हैं आपके बारे में, ये बहुत ज़्यादा थिंकिंग करते हैं आपके बारे में, ठीक है। ये यही सोच रहे हैं। देखो आज की रीडिंग हम कर भी रहे हैं ना कि WO KYA SOCH RAHE HAI AAPKE बारे में, तो देख रहे हो ना, ये यही सोच रहे हैं कि मुझे क्या चेंजेस करने होंगे, अपने आप में क्या बदलाव लाना होगा, या किसी सिचुएशन को कैसे, मतलब इस सिचुएशन को मैं कैसे चेंज करूं कि मेरा पर्सन मेरा होकर वापस आए, मेरा बनकर वापस आए, और जब आए तब मेरा ही रहे, ठीक है। तो आपके पर्सन जो है यही सोच रहे हैं कि चेंजेस करने की ज़रूरत है यहाँ पे। और मुझे लगता है कि आपने प्रपोज़ल दिया है, आपने इनके सामने कोई प्रपोज़ल रखा था जो इस पर्सन ने रिजेक्ट कर दिया है और उसके लिए इनको बहुत ही ज़्यादा पछतावा हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये पर्सन यही सोच रहे हैं कि मैंने उस, उस प्रोजेक्ट को या कहें तो उस कहते हैं ना कि उस टाइम मैंने क्यों नहीं सोचा, है ना। अब जो है ना मुझे पछतावा हो रहा है, लेकिन उस टाइम मैंने क्यों नहीं सोचा, जो अपॉर्चुनिटी मेरे पास थी उसे तो मैंने खो दिया, है ना। तो आपके पर्सन को खोने का दुख है यहाँ पे। टेन ऑफ वैंड्स, आपके पर्सन बहुत ज़्यादा परेशान, बहुत ज़्यादा बर्डन, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ झेल रहे हैं अपनी ज़िंदगी में, ठीक है। अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को निभा रहे हैं ये, ना चाहते हुए भी, भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को निभाने ही है, क्योंकि इनकी फैमिली है, इनके पेरेंट्स हैं और, और भी बहुत कुछ है इनकी लाइफ में जो इनको लगता है कि नहीं मुझे निभाना तो पड़ेगा, है ना।
मैं चाहूँ ना चाहूँ लेकिन मुझे निभाना तो पड़ेगा, ठीक है। तो आपके पर्सन यही सोच रहे हैं कि आ, इस रिलेशनशिप को किसी तरह मुझे हैंडल करना होगा। और टेन ऑफ वैंड्स का कार्ड है जो कि बता रहा है कि हाँ धीरे धीरे करके जो है ना सिचुएशन चेंज हो जाएगी, मैं ये जो परेशानी में हूँ ये धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है बॉटम ऑफ the deck, जो कि मुझे बता रहा है कि आपके जो पर्सन हैं यहाँ पे ये सोच रहे हैं कि आप बहुत ज़्यादा मैच्योर हो, आप बहुत लविंग हो, बहुत केयरिंग हो। जब आप उनके साथ होते हो तो इन उनको जो है ना दूसरों की टेंशन नहीं होती है, किसी बात की टेंशन नहीं होती है, ठीक है। तो मुझे जहाँ तक लगता है कि आपके पर्सन जो है यहाँ पे आ, यही सोच रहे हैं कि हाँ मुझे उसके लव को, मुझे उसके प्यार को एक्सेप्ट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए और मैं भी उससे प्यार कहीं ना कहीं करता हूँ, ठीक है। तो आपके पर्सन यही सोच रहे हैं आपके बारे में। चलो और कार्ड्स देखते हैं। आज मैं इस कार्ड का भी यूज़ कर रही हूँ। सुबह में मैंने एक रीडिंग डाली थी, आ, क्या वो आपके लिए सीरियस हैं? सो आप लोगों ने नहीं देखा तो यहाँ ज़रूर देखें, ठीक है। कार्ड्स आ गए मेरे पास, फर्स्ट कार्ड, ओके। और कार्ड देखते हैं। Please guide me, please guide me. Okay, higher power, hmm, okay, please guide me. Last card, okay, <laughs> exchanging gifts, okay. So चलो स्टार्ट करते हैं। सो गाइज यहाँ पे जो मेरे पास कार्ड आया है नंबर फोर्टीन का कार्ड है। हो सकता है कि आपका डेट ऑफ बर्थ हो, आपके पर्सन का डेट ऑफ बर्थ हो, है ना। तो या फिर कह सकते हैं कि फोर और वन हुआ फाइव, तो फाइव भी हो सकता है आपका डेट ऑफ बर्थ या मंथ हो सकता है, है ना। तो यहाँ कार्ड्स मुझे यही बता रहे हैं कि आपका या फिर आपके पर्सन का हो सकता है। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि आपके पर्सन यही सोच रहे हैं कि आप कितने ऑनेस्ट थे इस रिलेशनशिप में, कितना जो है ना आपने बहुत सारी चीज़ें जो है ना यहाँ पे एक्सेप्ट की है, जो झूठ थी उस चीज़ को भी आपने माना है, सच जानते हुए भी आपने इस पर्सन की वैल्यू की है। तो यहाँ पे आपके पर्सन यही सोच रहे हैं कि मेरा वो जो है ना आ, मेरी कितनी वैल्यू करता था वो, मेरा जो पर्सन था मेरी कितनी वैल्यू करता था, मेरी हर एक बात को जो है ना कितना तवज्जो देता था, है ना। तो यहाँ पे आपके पर्सन जो है यही सोच रहे हैं आपके बारे में कि अब अब मुझे जो है ना उससे क्लियर कट में बात करनी होगी। यहाँ पे एक क्लियर कम्युनिकेशन का कार्ड मेरे पास आया है। यहाँ पे क्लियर बात करना है आपके पर्सन को। आपके पर्सन यही सोच रहे हैं कि मुझे अब उससे बात करना ही होगा, ठीक है। मेरा जो दिल टूटा है, ठीक है, उसका भी दिल टूटा है, लेकिन मुझे सच जानना है क्या सच है, और सच बोलना भी है कि हाँ मैंने इस टाइम तुम्हें ये झूठ बोला था और इस वजह से जो प्रॉब्लम है वो जो है यहाँ पे हम दोनों के दरमियान आई हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये पर्सन यही सोच रहे हैं कि इनको सच बोलना है और सच का सामना करके जो है ना यहाँ पे आपसे बात करनी है और आगे का डिसीज़न भी जो है ना आपके हाथ में है। आपके पर्सन यही सोच रहे हैं कि मैं सारा डिसीज़न उसके हाथ में दे दूँगा या दे दूँगी, जो करना होगा उसके हाथ में होगा, ठीक है। सो यहाँ पे यही कार्ड मुझे बता रहे हैं, ठीक है। नंबर फोर, नंबर फोर आपका डेट ऑफ बर्थ या फिर आपके पर्सन का या फिर मंथ हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आ, कार्ड मुझे यही बता रहे हैं कि आपका जो है ना आ, मुझे लगता है कि आपकी जो पावर है बहुत हाई पावर के हो पर्सन, ठीक है। हो सकता है कि आप बड़े आदमी हो गए, यानी कि कहें तो आ, आपकी जान पहचान बहुत ज़्यादा होगी दूसरों से, किसी से भी, है ना। तो यहाँ पे ये भी है और यहाँ पे बहुत ही आपकी जो एनर्जी है ना, आपके पर्सन को ऐसा फील होता है कि ये ईश्वर के साथ कनेक्ट है, मेरी जो पर्सन है ईश्वर के साथ कनेक्ट है, ईश्वर से वो बातें करती है, है ना, या करता है। तो यहाँ पे कार्ड मुझे यही बता रहे हैं आपके बारे में। आपने बहुत एफर्ट्स डाले हैं इस रिलेशनशिप में, ठीक है। और यहाँ पे मतलब कि बहुत ज़्यादा एफर्ट्स आपने गॉड से प्रार्थना भी की है कि हाँ ये रिलेशनशिप जो है ना ये सही हो जाए। और यहाँ पे आपने चैंटिंग भी की है। यहाँ पे मुझे ये भी दिख रहा है कि आप आपके पर्सन ये भी सोच रहे हैं कि उसको जो नहीं करना चाहिए था वो तक उसने किया है, हर एक चीज़ किया है मेरे लिए, इस रिलेशनशिप के लिए इतने एफर्ट्स डाले हैं कि मैं उसका जो है ना यहाँ पे कर्ज चुका नहीं पाऊँगा, ठीक है। तो आपके पर्सन यही सोच रहे हैं आपके बारे में कि उसकी जो एनर्जी है हाई एनर्जी है और मुझे उसके पास जाना है, ठीक है, क्योंकि वो बहुत ही पॉजिटिव पर्सन है और मुझे भी उसके साथ रह के पॉजिटिव फील होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगला कार्ड है एक्सचेंजिंग गिफ्ट्स का card, number twenty seven, date of birth हो सकता है और फाइव टू मतलब सॉरी यहाँ पे सेवन और टू नाइन हो सकता है, ठीक है। सेवन और टू नाइन यानी कि नाइन डेट भी हो सकता है आपका, मंथ भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है, ओके। तो यहाँ पे आपके पर्सन ये भी सोच रहे हैं कि आप देने का टाइम आ गया है। पहले तो आपने दिया है एफर्ट्स, आपने लगाए हैं, आपने जो भी एफर्ट्स लगाए हैं उसको जो है ना अब आपको देने का वक्त आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि जब आपने अपने रिलेशनशिप में इतने एफर्ट्स डाले थे और उस टाइम आपके पर्सन ने जो है ना कोई एफर्ट्स नहीं डाले, तो अब आपके पर्सन यही सोच रहे हैं कि अब मुझे अब मुझे उसे लव देना होगा, अब मुझे वो प्यार उसे महसूस कराना होगा, जो प्यार जो खुशी उसने मुझे दी है वो भी प्यार वो खुशी मुझे उसे देनी होगी, ठीक है। तो आपके पर्सन अभी इस वक्त यही सोच रहे हैं आपके बारे में, ठीक है। सो गाइज रीडिंग काफ़ी लंबी हो जाएगी। सो, ये आ, यही ख़त्म करते हैं रीडिंग हम। So thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। बाय।